हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, इस वाली वीडियो में हम इस वाले ये इंसुलिन प्रोटीन के थ्री डी स्ट्रक्चर के इस मॉडलिंग को कैसे बनाते हैं वो देखेंगे, बनाएंगे। ओके, सो शुरू करते हैं। चलो, मैंने तो ये पूरा मॉडल है वो पूरा अपने वाइट पूरे कागज़ से है, वो जो प्लेन कागज़ होता है ना उससे है वो बनाया है, ठीक है। लेकिन अगर आप उस कागज़ पे ड्रॉ करना नहीं चाहते हो, हालांकि मैं पूरा मेथड बताऊंगा कैसे ड्रॉ करना। सो अगर वो ड्रॉ करना नहीं चाहते हो तो पहले से ही आप प्रिंट निकलवाना चाहते हो तो मैंने एक ये पीडीएफ की है वो डिस्क्रिप्शन में है वो लिंक दे दिया, आप जस्ट बस क्लिक करना है और वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। सो उस पीडीएफ से है वो आप प्रिंट है वो एक पेज का है वो निकलवा सकते हो, और प्रिंट है प्रिंट निकलवा के रंगीन प्रिंट कलर प्रिंट निकलवा के आप है वो यहाँ पे है वो कैंची का इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है और आगे मैं बताऊंगा भी है वो पूरे ऐसा है वो काट लेना है इनको, ठीक है। काट कर है वो इनको अलग कर लेना है, ठीक है। सो अगर सो अगर आप पीडीएफ प्रिंट अगर नहीं करवा पा रहे हैं, अगर सपोज मान लो आपके पास दुकान नहीं है नियर बाई, ओके, और आप खुद अपना खुद कागज़ पे है वो बनाना चाहते हो तो इस प्रकार से आप पीडीएफ में देखकर और यहाँ पे स्क्रीनशॉट खींच सकते हो। इस प्रकार से कुछ एकदम सेम है आपको बना लेना है एंड बाद में है उसको ध्यान से उसको काटना है। लेकिन यहाँ पे भी कागज़ पे जब आप बना रहे होंगे तो आपको ध्यान रखना होगा कि इन सारे बॉक्सेस की लेंथ है वो आपको आ, सेम लेनी है। जैसे कि मैंने है वो यहाँ पे है वो जैसे कि दो, दो तक है वो एक बॉक्स है, यहाँ पे टू सेंटीमीटर का लिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो दो, दो से हर बार दो सेंटीमीटर का एक बॉक्स लिया है मैंने, ठीक है। तो उसी प्रकार से ताकि बड़े बड़े बॉक्स हो जाए और अपना मॉडल है वो थोड़ा बड़ा लगे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि इस वाली लाइन में सात से बीस तक है, यानी कि चौदह बॉक्स है पूरे, एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके चौदह बॉक्स है इस लाइन में। सो चौदह बॉक्स का दो इंच दो सेंटीमीटर के हिसाब से हम ले रहे हैं तो अट्ठाईस सेंटीमीटर का पूरा लाइन खींच के और सारे को बक्से को दो दो इंच में ऐसे लाइन खींचनी है, फिक्स एकदम फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। तो एकदम स्केल से आपको है वो ऐसा बना लेना है। एंड जब आप इनको कैंची से है वो काटो, पीडीएफ से इंस्ट्रक्शन देख लेना। और मैं आपको बता दूं ध्यान रखना है कि आप जैसे कि यहाँ से आप काट रहे होंगे सो पूरा यहाँ से इसके आर पार नहीं कर देना है, ठीक है। यहाँ पे एक तो ध्यान रखना है आपको यहाँ से काटते हुए इसे ऐसे ऊपर से ऐसे काटते हुए इसको साथ में लेना है, ठीक है। ऐसे इसको पूरा साथ में लेना है और मैं आगे आप काट को काट के भी दिखा दूँगा, ठीक है। और इसको पूरा अलग कर लेना है यहाँ से, ठीक है। और यहाँ पे भी इसको है ये वाला ए बी एच एन है वो अलग कर देना है यहाँ से, इसको इसको काट कर ये वाला ऊपर वाला अलग हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला नीचे वाला बी चेन वाला है वो पूरा अलग हो जाएगा, ठीक है। और इसको है वो एक ये एक्स्ट्रा बॉक्स है क्योंकि यहाँ पे हम बाद में मॉडल बनाएंगे तब यहाँ पे है वो चिपकाने के लिए स्पेस चाहिएगा, इसलिए इसको साथ में वाली बात है। यहाँ से इसको पूरा अलग कर लेना है और इसको यहाँ से ऐसे काटते हुए, यहाँ से काटते हुए, यहाँ से काटते हुए, यहाँ से काटते हुए ऐसे पूरा अलग, और यहाँ से यहाँ से काटते हुए, यहाँ से काटते हुए, यहाँ से ऐसा पूरा, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन इसके साथ में होना चाहिए, ये वाला पोर्शन इसके साथ में, ठीक है।
सो ऐसी थोड़ी बहुत है वो ध्यान रखना आपको काटते समय, ठीक है। यहाँ से पूरा आपको ये अलग कर देना है और ये पूरा आपको अलग चाहिए होगा, ठीक है। ये वाली लाइन इसके साथ आ जाएगी और ये वाले आपको पोर्शन भी बनाने हैं, ठीक है। और कागज़ को थोड़ा है वो शीट को अपना जैसे कि हम अगर सिंपल पेज यूज़ में ले रहे हैं तो इसको थोड़ा मोटा करने के लिए हम दो पेज को है वो आपस में है वो चिपका सकते हैं ग्लू से, ठीक है। सो ग्लू से हम दोनों पेज को वो आपस में चिपका सकते हैं। देखिए जैसे कि मैंने है वो चिपका रखा है, ठीक है, इधर से चिप रहा है, ठीक है, चिपक रहा है यहाँ से। तो हम इसको शीट को मोटा करने के लिए दो पेपर को है वो चिपका सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपको है वो पेपर्स को है वो काट लेना है, ठीक है, और एकदम ध्यान से काटना है। मैं फिर से आपको वार्निंग दे देता हूँ, ठीक है। तो ऐसा एक पार्ट है वो पूरा ऐसा होना चाहिए, ठीक है, दूसरा है वो ऐसा होना चाहिए, एंड थर्ड है वो ऐसा सिंपल, एंड फोर्थ है वो ऐसा होना चाहिए, ठीक है, एंड एक है वो ये होना चाहिए। तो ऐसे कुछ इस प्रकार से आपको काट लेना है। और इनके ऊपर है जैसे यहाँ पे ऐसे पूरा नाम लिखा हुआ है सारे पे, इस पे इन पे भी लिखना है पूरा, ठीक है। amino एसिड का वो जो एन टर्मिनल एंड वो होता है, सो वो सारे जैसे पीडीएफ में लिखा हुआ है वैसे वैसे आपको है वो नंबरिंग कर लेनी है, ठीक है। सो मॉडल को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम इनके ऊपर हर एक amino एसिड के ऊपर उसका है amino एसिड का नाम भी है वो लिख सकते हैं। सो मैंने लिखा, आप स्क्रीनशॉट ऐसा खींच लीजिए और आप बिल्कुल सेम है सीक्वेंस के वाइज आप amino एसिड के नाम भी है वो लिख लीजिए, ठीक है। जैसे कि ए चेन के एक नंबर से मैंने वो राइट सीक्वेंसिंग का नाम लिख दिए हैं, सारे amino एसिड के नाम लिख दिए, glycine, isoleucine, valine, glutamate, okay. So सारे है वो amino एसिड के नाम लिख दिए। आपको भी स्क्रीनशॉट लेकर आप इनके ऊपर नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। सो, इस प्रकार से आपको है वो A chain and B chain को है वो कलर दे देना है ताकि है वो डिस्टिंग्विश पता चल जाए। हम मैंने है वो हाइलाइटर का यूज़ किया था क्योंकि पहले ही नंबरिंग है वो कर दी थी, तो हाइलाइटर भी है वो अच्छा लग रहा है। और आपको जैसे कि ये बॉन्ड और ये बॉन्ड है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड साथ में बनाएंगे तो इन दोनों का कलर आपको है वो सेम है वो रखना है, ठीक है। और क्योंकि येलो हाइलाइटर पे मैंने अलग वो सेम हाइलाइटर का यूज़ करना सोचा था अलग कलर का, तो वो है वो येलो से वो green में कन्वर्ट हो गया कलर ऑटोमेटिक। और ये वाला है वो चीज़ आपको है वो बना लेना है, ठीक है। और जहाँ पीडीएफ है मैं, मैंने है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो उसको देखकर आपको ये जो है जैसे कि एक फर्स्ट amino एसिड से सिक्स amino एसिड तक है वो ऊपर ये अलग अलग लाइन है वो आपको है वो लिख लेनी है, क्योंकि यहाँ पे हम हेलिक्स बनाएंगे इनका। सो हेलिक्स बनाने में है वो समझ में है वो ईजिली आएगा। कुछ इस प्रकार से अरेंज करके हमें वो चिपकाना है फर्स्ट स्टेप, ओके। सो जैसे कि ये ए चेन का है वो ग्यारह amino एसिड तक है वो अलग हमने चेन काटी थी, ओके। और उसी चेन का हमने है वो बारह बारहवें amino एसिड से इक्कीस amino एसिड की चेन है वो अलग काटी थी, तो उसको है वो नेक्स्ट वाली चेन को है वो ए ए ए चेन वाली कोई उल्टा रखकर है वो एक दूसरे से है वो चिपका देना है, ठीक है। ठीक है, जैसे कि ये ग्यारहवा amino एसिड इसका वो ग्यारहवा एक खाली था ना जो स्पेस, वो इसके है वो ऊपर ओवरलैप है वो चिपक कर ये वाला ग्यारहवा वाला सल्फाइड बॉन्ड वाला है वो इस पे आ जाएगा, ठीक है। सो ऐसा है वो, और बी चेन वाला है वो एकदम पूरा लाइन से है वो चिपकाना है, कुछ उल्टा पुल्टा नहीं करना है हमें, ठीक है। एक दो तीन पूरा लाइन वाइज से सीक्वेंस को है वो पूरा चेन को हमें एक दूसरे से वो चिपका देना है, ठीक है। सो ये पूरा ऐसा लंबा पूरा चेन है वो बन जाएगा। अब इसका नेक्स्ट स्टेप हमें वो करना है, ए चेन है, ए चेन है उसके फर्स्ट नंबर amino एसिड से हम ऐसा हेलिक्स बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। और फर्स्ट में यहाँ पे फाइव नंबर amino एसिड वाला जो N H ग्रुप होगा वो इसके एक नंबर वाले C O group के ऐसे है वो सामने सामने है वो होने चाहिए, और ऐसे हम बनाते हुए हेलिक्स बनाते हुए, और ये जो सिक्स नंबर वाला जो सल्फाइड बॉन्ड वाला वो जो आगे निकल रहा है वो है वो ऐसे जब हम और आगे है वो बनाएंगे हेलिक्स तो वो है वो ऊपर ऊपर ही रहना चाहिए, ठीक है। इसको ऊपर ऐसे नहीं दबाना है, इसको ये ऊपर रखना है हमें, ठीक है। और ऊपर रख के ये जो हमने कलर किया था नीचे वाली लाइन पे और ये वाला है वो एक दूसरे के है वो सामने है वो आ जाना चाहिए। और दूसरी बात जो N H ग्रुप है इसका टेन नंबर amino एसिड वाला और यहाँ पे सिक्स नंबर amino एसिड का C O है वो आमने सामने है वो हो जाएगा, तो ये कलर भी है वो सेम हो जाएगा, ये पास आ जाएंगे दोनों, और ऐसे पूरी हेलिक्स को हमें वो चिपका देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने है वो ये हेलिक्स है वो बना लिया। तो हेलिक्स बनाते हुए हम कर क्या रहे हैं, जैसे कि N H ग्रुप है और ये C O group है, C O यानी C W H group. C W H group आप सभी को पता है amino एसिड, दो amino एसिड के बीच में hydrogen bond होता है। जो नेक्स्ट वाली ऊपर वाली हेलिक्स होते हैं उसमें N H ग्रुप होता है, वो नीचे वाली C W H group के साथ है वो hydrogen bond बनाती है। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने वो हेलिक्स बनानी है। देखिए इसका C O है वो इसके N H के साथ वो hydrogen bond बना रहा है, ठीक है। सो लास्ट वाले N H के साथ C O hydrogen bond बना रहा है, ठीक है। सो ये वाली है जो ये जो इसके पीछे जो है ए चेन के ही वो इक्कीस से है वो इधर से शुरू होता है। सो इधर से भी हमने वो ये देखो डार्क लाइन आ गई है। सो यहाँ पे है वो hydrogen bond create करना है वो हमें शुरू करना है इक्कीस से ए वाली चेन में ही। सो इक्कीस वाला हम ऐसे hydrogen वो बॉन्ड है वो बनाएंगे तो वो किससे साथ बनेगा, N H वाला ऊपर वाले C O के साथ, सत्रह नंबर कार्बन वाले सत्रह नंबर वाले amino एसिड के साथ है वो बना रहा है। तो इस देखो ये लाइन भी मैच हो रही है, ठीक है, दोनों लाइन भी मैच हो रही है और hydrogen बना रहा है। सो ऐसे हमें है वो hydrogen क्रिएट करते हुए करते हुए वो आगे तक है वो alpha helix है वो बनाकर, ठीक है। ये C O, ये C O और N H जैसे hydrogen bond बना रहे हैं, ठीक है। ऐसे ऐसे हेलिक्स बनाते हुए जहाँ तक हेलिक्स बनाना है जहाँ तक है वो ये लाइन देखो लास्ट में है वो दो लाइन है, डार्क लाइन है वो आपस में मिल जाएगी और ख़त्म हो जाएगी आगे, ठीक है। वहाँ तक है वो हेलिक्स बनानी है अपनों को।
तो ए चेन की अगर आप वो पूरा है वो Alpha helix है वो बना दोगे तो कुछ इस प्रकार से वो दिखेगा, ठीक है। सो अग, अब अगर आपको ए चेन का वो HYDROGEN BOND है वो बनाकर है वो Alpha helix बनाना अगर आपको समझ में आ गया है तो बी, बी चेन का अगर आपको है वो पूरा है वो समझ में आ जाएगा और आपको वो देखना नहीं पड़ेगा वीडियो को भी, ठीक है। सो देखो जैसे कि, अ, यहाँ पे है वो सेवन नंबर से वो कलरिंग है वो डार्क कलर है वो यहाँ से शुरू होता है और सेवन नंबर amino acid से बी चेन की हम बात कर रहे हैं। सो हमें HYDROGEN बनाते हुए HYDROGEN BOND बनाते हुए Alpha helix को शुरू करना है। सो सेवन नंबर का ये C-O group है वो ग्यारहवें नंबर के है वो amino acid के N-H के साथ ऐसे HYDROGEN BOND बनाएगा और ये लाइन भी है वो सेम स्टार्ट हो जाएगी शुरू से और आखिरी तक है वो जहाँ तक है ये डार्क कलर है वो ख़त्म नहीं हो जाता। यहाँ पे हमें है वो ऐसे HYDROGEN BOND है वो बनाते हुए आगे जैसे कि N-H है ये C-O है वो बना रहा है ऊपर नीचे HYDROGEN BOND, ठीक है। अ, जैसे कि ये C-O group ये N-H group है वो HYDROGEN BOND बना रहा है। सो ऐसे करके हमें आखिरी तक है जहाँ तक ये डार्क कलर है वो खत्म नहीं हो जाता है, Alpha helix बनानी है, ठीक है। तो अब आपकी है वो कुछ इस प्रकार से है वो बी चेन की भी है वो हेलिक्स है वो बन जाएगी सात नंबर amino acid से, ठीक है। नेक्स्ट, अ, बीस नंबर amino acid तक आपको ऐसे हेलिक्स बना लेनी है, ठीक है। बाद में हम जैसे इस चेन को बनाए थे यहाँ पे है वो, अ, पीडीएफ में भी जैसे कि हम, अ, लाइन है वो क्रिएट हो, हो रखी थी यहाँ से, ठीक है। ये दो लाइन आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से आपको है वो टर्न, because है वो amino acid की स्ट्रक्चर में है वो, अ, टर्न आता है इस प्रोटीन में, ठीक है। सो टर्न है वो हमें है वो ला देना है ऐसे। इसको है वो छः नंबर पे एक लाइन है, ठीक है। इसको हम, हमें एक है वो यहाँ पे है वो टर्न आता है, तो यहाँ पे हम कुछ इस लाइन को है वो फॉलो करके वो टर्न है वो लगा देंगे, ठीक है। सो एक तो यहाँ पे टर्न आ गया, ठीक है, यहाँ पे because protein में है वो इंसुलिन के है वो टर्न आता है, और दो यहाँ पे है वो टर्न है, ठीक है। सो वो यहाँ पे हमें इस कुछ इस प्रकार से वो टर्न है वो कर देने हैं, और बाकी ये बीटा चेन की है वो Alpha helix है, ठीक है। यहाँ पे आपको है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड को है वो जोड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो ए चेन की है वो ग्यारहवां amino acid और छठा amino acid में इंट्रा यानी कि ए चेन के ही अंदर अंदर है दोनों है वो amino acid के बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड बॉन्ड बनता है, छठे एंड ग्यारहवें amino acid के बीच डाइसल्फाइड बॉन्ड बनता है, तो वो हमें है वो जोड़ना है इंट्रा। सो छठे वाले का जैसे ये रहा, ठीक है। सो इसको हम ऐसे ऊपर करेंगे और, और ग्यारहवां amino acid का जो हमने वो बनाया था सो ऊपर है वो, तो दोनों को है वो इस प्रकार से है वो चिपका देंगे हम, ठीक है। सो मैंने जो, जो चेन है वो काटी थी, सो उसमें सीट में है वो ये वाला है वो थोड़ा छोटा पड़ गया था, इसको इसके साथ है वो जोड़ने में छट्टे के साथ में, तो थोड़ा सा ऊपर एक्स्ट्रा है वो मैंने है वो चिपका दिया था, ठीक है। तो आपके भी अगर ऐसा हो तो आप ऐसे ऊपर से है वो चिपका सकते हो, ठीक है। इसको दोनों को चिपका देते हैं, तो इसको है वो चिपका दिया है, कुछ इस प्रकार से वो दिखेगा, ठीक है। नाउ अब ए चेन है वो ए चेन का सातवां वाला जो amino acid का जो सिस्टीन है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड सिस्टीन ही बनाता है। सो इसका सातवां amino acid है वो बी चेन के है वो सेवन नंबर amino acid के साथ है, ठीक है।
सो सिस्टीन के साथ है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड बनाएगा। तो इसको हमें जैसे इस प्रकार से कर लेना है और जोड़ना किस हिसाब से है, सो वो इस आ, ऐसे करके यहाँ पे हमें कुछ इस प्रकार से है वो जोड़ना है, ठीक है। सो कुछ देखो ऐसे ऐसे सेवन एंड एट नंबर वाला जो ऐसे करके यहाँ पे हमें कुछ इस प्रकार से एल बनाकर है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करके है वो हमें है वो इस प्रकार से है जोड़ देना है, ठीक है।
सो मॉडल अब आपका कुछ इस प्रकार से बन गया होगा और अब आपको सिर्फ एक डाइसल्फाइड बॉन्ड को है वो और जोड़ना है, ठीक है, जो लास्ट वाले को। सो कुछ इस प्रकार से है वो पास में ला के, ठीक है, और इस प्रकार से आपको है वो दोनों को यहाँ से वापस में चिपका देना है, ठीक है। सो 19 नंबर वाले amino एसिड को यहाँ पे ट्वेंटी नंबर वाले amino एसिड के साथ में है वो चिपका देना है, ठीक है।
सो, यहाँ पे आपका है वो इंसुलिन मॉडल है वो पूरा बन के वो तैयार हो चुका है। ओके सो ये वाला जो है बीटा शीट शीट है वो आप देख सकते तो आप देख सकते हो बिट ओके तो ये बीटा शीट है, आप देख सकते हो ये ये वाला जो तीर वाला निशान है और ये Alpha helix है, ठीक है, हेलिक्स है, आप देख सकते हो आराम से। सो वीडियो को लाइक कर देना अगर समझ में आ गया हो और आपने भी बनाया हो तो वो तो पिक वगैरह सेंड कर देना इंस्टाग्राम पे। Okay bye bye.